राधे राधे, हरे कृष्णा। आप सबका Krishnadasi krishnadarshan में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। यानी क्या है एकादशी पारण का नियम, व्रत खोलने के बाद क्या खाएं और क्या नहीं खाएं। एकादशी का व्रत सबसे पुण्यदायी होता है, लेकिन पारण सही विधि से न किया जाए तो इस व्रत का पूरा फल प्राप्त नहीं होता है। इसलिए व्रत पारण की विधि के बारे में सही जानकारी लेना आवश्यक होता है। एकादशी व्रत का नियम दशमी से द्वादशी तक चलता है। द्वादशी को पारण करते समय चावल ज़रूर खाना चाहिए। तामसिक चीज़ों का पारण में भूल कर भी सेवन नहीं करना चाहिए। एकादशी का व्रत भगवान विष्णु के निमित्त रखा जाता है। हर मास में एकादशी आती है और मास के अनुसार एकादशी व्रत का महात्म्य भी बढ़ जाता है। एकादशी व्रत करने के लिए दशमी के दिन से व्रत के नियम लागू लग जाते हैं, जो द्वादशी तक चलते हैं। दशमी से लेकर द्वादशी तक व्रत के नियमों का पालन यदि मनुष्य नहीं करते हैं तो इससे उन्हें व्रत का पूरा पुण्य लाभ नहीं मिलता है। ऐसे में हर किसी को यह जानना चाहिए कि व्रत के अगले दिन पारण करते हुए क्या गलतियां न करें। एकादशी पर नियम और संयम के साथ व्रत रखकर भगवान विष्णु की उपासना करने के बाद अगले दिन द्वादशी तिथि पर पारण में खास चीज़ों का सेवन करने का विधान है। एकादशी के व्रत के पारण में कुछ विशेष चीज़ों का प्रयोग करने से आपको व्रत का संपूर्ण फल प्राप्त होता है और देवतागण भी प्रसन्न होते हैं। आइए जानते हैं कि वह क्या चीज़ें हैं। पहला, भगवान विष्णु को तुलसी दल बेहद प्रिय है और उनकी पूजा में यदि तुलसी न हो तो वह पूजा या भोग वह ग्रहण नहीं करते हैं। इसलिए भगवान विष्णु के किसी भी व्रत में तुलसी का प्रयोग ज़रूर करें और एकादशी व्रत के पारण के लिए भी आप तुलसी पत्र को सबसे पहले अपने मुख में डालकर ही पारण शुरू करें। मतलब कि तुलसी पत्र मुंह में डालकर और उसे पानी से निगल लें। आंवले के पेड़ पर भगवान विष्णु का वास होता है, इसलिए आंवले का भी विशेष महत्व होता है। एकादशी का व्रत का पारण आंवला खाकर करने से अखंड सौभाग्य, आरोग्य और संतान सुख की प्राप्ति होती है। एकादशी व्रत के पारण पर चावल ज़रूर खाना चाहिए। एकादशी व्रत के दिन चावल खाना मना होता है, लेकिन द्वादशी के दिन चावल खाना उत्तम माना जाता है। मान्यता है कि एकादशी के दिन चावल खाने से प्राणी रेंगने वाले जीव की योनि में जन्म पाता है, लेकिन द्वादशी को चावल खाकर व्रत का पारण करने से इस योनि से मुक्ति मिलती है। सेम को कफ और पित्तनाशक माना गया है और व्रत पारण के लिहाज से भी यह उत्तम माना गया है। ऐसे में सेम धार्मिक और स्वास्थ्य के हिसाब से बेहतर पारण भोज्य माना जाता है। व्रत पारण में जो भी भोजन पकाया जाता है, उसमें घी का प्रयोग किया जाता है। व्रत पारण के लिए जो भी भोजन पकाएँ, उसमें लहसुन प्याज न डालें। गाय के शुद्ध घी से ही व्रत के पारण का भोजन बनाना चाहिए। घी को सबसे शुद्ध पदार्थ माना गया है और यह सेहत के लिए भी अच्छा होता है। भूल कर भी न करें पारण में इन चीज़ों का प्रयोग। पारण करते समय कुछ चीज़ों का प्रयोग भोजन में भूल कर भी नहीं करना चाहिए, जैसे मूली, बैगन, साग, मसूर की दाल, लहसुन, प्याज आदि का पारण में प्रयोग निषेध बताया गया है। बैगन पित्त दोष को बढ़ाता है और उत्तेजनावर्धक होता है। वहीं मसूर की दाल को अशुद्ध माना गया है। मूली की तासीर ठंडी होती है, इसलिए यह व्रत के ठीक बाद सेहत के लिए सही नहीं होती है। लहसुन प्याज तामसिक भोजन होता है, इसलिए इसका प्रयोग भी वर्जित माना जाता है। इसके खाने से उत्तेजना, क्रोध, हिंसा और अशांति की भावना आती है। एकादशी व्रत के नियमों का ध्यान रखना जितना ज़रूरी है, उतना ही आवश्यक है पारण समय का ध्यान रखना। पुरोहित से बातचीत के आधार पर ये अवश्य ध्यान रखें कि एकादशी व्रत का पारण का क्या समय है। जो समय हो उसी समय पे पारण करना चाहिए। पुरोहितों के अनुसार एकादशी व्रत के अगले दिन सूर्योदय के बाद पारण किया जाता है। व्रत का पारण द्वादशी तिथि संपन्न होने से पहले किया जाना चाहिए। ऐसा न करना पाप के समान माना जाता है। एकादशी व्रत का पारण हरिवासर के दौरान भी नहीं करना चाहिए। जो व्रत कर रहे हैं, उन्हें व्रत तोड़ने के लिए हरिवासर संपन्न होने का इंतज़ार करना चाहिए। कभी एकादशी दो दिन का पड़ जाता है, ऐसे समय स्मार्त परिवार के लोगों को पहले दिन व्रत रखना चाहिए। दूसरे दिन यानी दूजी एकादशी को संन्यासी, विधवाओं और मोक्ष प्राप्ति के इच्छुकों इच्छुकों लोगों को व्रत रखना चाहिए। एकादशी के व्रत को समाप्त करने को पारण कहते हैं। एकादशी व्रत के अगले दिन सूर्योदय के बाद पारण किया जाता है। एकादशी व्रत का पारण सुयोग ब्राह्मण को दान दक्षिणा, अन्न का दान आदि करके ही करना चाहिए और द्वादशी तिथि के दिन भी ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। नियम, धर्म और संयम का पालन अवश्य करना चाहिए। ध्यान रखें, एकादशी पे चावल खाना वर्जित होता है, लेकिन पारण के लिए पारण के वक्त चावल खाया जाता है। एकादशी व्रत को खोलने के लिए सबसे उत्तम तिथि द्वादशी की मानी जाती है। ये है एकादशी व्रत के पारण का नियम कि एकादशी का व्रत अगर आप करते हैं और उसका पूर्ण लाभ यानी पूर्ण फल प्राप्त करना चाहते हैं तो एकादशी व्रत करने के बाद एकादशी व्रत का पारण कैसे करें। अगर आप एकादशी का व्रत करते हैं तो एकादशी का पारण भी आपको नियम से करना होता है। अगर आप व्रत के उपरांत एकादशी के पारण में ज़रा सा भी गलती करते हैं तो आपको एकादशी व्रत का पूर्ण लाभ नहीं मिलता है। तो उम्मीद करती हूँ कि कैसे करें एकादशी व्रत का पारण, ये आपको जानकारी मिल गई होगी इस वीडियो के माध्यम से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।